अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे सहेलियों को मेरा प्यार भरा सलाम और मेरी नए आने वाली सहेलियों को खुश आमदीद। मेरी जितनी भी नए आने वाली सहेलियाँ उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और जो पुरानी हैं उनका तो शुक्रिया ही शुक्रिया। भाई आप लोग कहेंगे कि आप ही इतने गुस्से में चिप्स क्यों ओपन कर रही हैं। असल में मसला ये हुआ कि मुझे पेपरिका लेस खानी थी और इबाद लेकर आ गए मसाला लेस, तो फिर मुझे आ रहा था गुस्सा, लेकिन मैंने कहा कोई बात नहीं भाई, इन बच्चों की पॉकेट मनी में से खा रही हूँ तो जो मिल जाए बिस्मिल्लाह कर लो।
जलेबी फ्लू हो रहा है लेकिन भाई चटो। अच्छा ये मैं बता दूँ, ये मेरे प्यारे प्यारे से बच्चे अपने पॉकेट मनी में से लेकर आए हैं और किंजा मेरे लिए बबली लाई थी और अब ये कुरकुरे लेकर आई हैं, ये मैं इनके साथ एंजॉय कर रही हूँ। तो कौन कौन कुरकुरे खाता है? छुपके छुपके क्या खाया जा रहा है? हम्म, आइसक्रीम चोरी चोरी छुपके छुपके मुझे है भाई यहाँ पर। ए बहुत मेल्ट हो रही है, फ्रिज काम नहीं कर रहा क्या? कौन कौन आइसक्रीम पसंद करता है वो आ सकता है। यहाँ पर इबाद जो है ना छुपके से आइसक्रीम खा रहे थे और मैंने मारा छापा। हम्म, सर्दियों में आइसक्रीम का मज़ा ही अलग है। और ये माशाल्लाह से <laughs> बर्तनों की रहमत बरकत मैं यहाँ पर वॉश करने के बाद जब रख देती हूँ ना, फिर किंजा को कहती हूँ किंजा चलो बेटा सेटिंग आप करो, तो किंजा सेटिंग से रखती हैं सारे बर्तन।
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सर्दियाँ आ गई हैं, अब किसी के घर में भी एसी नहीं चलेगा तो इंशाअल्लाह ताला लोड शेडिंग भी नहीं होगी और सबके बिल भी कमाएंगे। तो सब आमीन कह दो जल्दी से, वरना इमरान भाई का कोई भरोसा नहीं है, हो सकता है वो डिटेक्शन लगा लगा के जो है ना सबके बिजली के बिल आसमानों पे चढ़ा दें। तो बस pakistan का तो अब allah ही हाफिज़ है। और यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगी कि आज जो मैं बना रही हूँ वो है लाहौरी फ़िश, लेकिन उसकी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर तो कर रही हूँ, मतलब लिखी हुई आएगी आपके पास सारी रेसिपी, जिसको बनानी है वो देख के भी बना सकता है और जिसको नहीं बनानी ना वो सुन के भी नहीं बनाता भाई, हकीकत ये है। और सच बात बताऊँ, आजकल सबके घरों के जो निज़ाम चल रहे हैं ना, इस लॉकडाउन ने तो सबके घरों का ऐसा हाल कर दिया है कि दावतें हों या कोई बड़े ओकेजन्स हो तभी कोई अच्छी अच्छी डिशेस बन रही होती हैं, वरना तो भाई जो नॉर्मल की चीज़ें होती हैं ना वही रूटीन में बनती हैं। तो मैंने सोचा ये रेसिपी तो शेयर करूँ, लेकिन हाँ मैं इसके साथ अपना एक मैसेज भी आप लोगों तक पहुँचा दूँ जिससे आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा हो। तो आज जो मैं स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना वो किसी इधर उधर की नहीं है, बल्कि मेरी ख़ुद की अम्मी जान की है। और मैंने कहा कि इस बात को ज़रूर अप्रिशिएट करना चाहिए कि एक औरत किस तरह अपने शौहर का जो है ना इज़्ज़त और मकाम बनाती है माशरे में। और मुझे बहुत फ़ख्र है कि मेरी अम्मी ने अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अब्बू का बहुत साथ दिया, बहुत ज़्यादा, और मैंने अपनी अम्मी से बहुत कुछ सीखा है और मुझे बहुत खुशी और फ़ख्र महसूस होता है कि मैं अपनी अम्मी की बेटी हूँ। तो आज मैंने सोचा कि आप लोगों को भी ये छोटी सी बात ज़रूर बताऊँ। हो सकता है कि कुछ लोग जो कुछ घरों में इस तरह की चीज़ें हो रही हैं उनको थोड़ी सी अक्ल आ जाए कि एक औरत ही होती है जो अपने शौहर का नाम ऊंचा भी करती है और उसका नाम डुबो भी देती है। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, मेरे अब्बू जिस पोस्ट पे थे, मतलब कि मेरे अब्बू इंटेलिजेंस में डीएसपी थे और इस पोस्ट पे होने के बाद जो है दो गार्ड आपको मिलते हैं, आपको ड्राइवर मिलता है, आपको गाड़ी मिलती है, आपको घर मिलता है, आपको सब कुछ मिलता है। और लेकिन सैलरी जो होती है ना वो आपकी बहुत लिमिटेड होती है जिसमें आपको गुजारा करना होता है। लेकिन लेकिन इसमें जो ऊपरी कमाई होती है ना वो इतनी होती है कि आपका लाइफ स्टाइल ऐसा हो जाता है कि बस बात ही छोड़ दो। लेकिन भाई माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ही फ़ख्र के साथ ये कहती हूँ आज मैं कि अब्बू ने ऊपर की कमाई कभी भी नहीं ली। हाँ कुछ लोग जो दोस्त बन के आइसक्रीम लिया है, इस तरह की जो मिठाई, ये चीज़ें छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं वो मैंने अपने घर में ज़रूर देखी हैं। लेकिन इसके अलावा जो चीज़ें होती हैं, जो पैसे के आते थे बंडल वगैरह, जो भी चीज़ें मैंने देखी अपनी ज़िंदगी में, अब्बू ने हमेशा उनको मना किया और कभी भी ऊपर की कमाई नहीं ली, जिसकी वजह से हमारा लाइफ स्टाइल वैसा नहीं था जो होना चाहिए था। मतलब अब्बू को गार्ड लेने आते थे, ड्राइवर लेने आता था, छोड़ने जाता था और अब्बू के साथ दो गार्ड हमेशा होते थे। लेकिन फिर भी उसके बावजूद हमारी जेबों में इतना कोई पैसा नहीं था कि हम खूब उड़ाएं और खाएं और ऐश करें। तो लेकिन अम्मी ने जो है ना अपनी शौहर की इज़्ज़त कभी कम नहीं होने दी। मतलब हमें क्योंकि जाना पड़ता था ऐसी जगहों पे बैठना, या फिर हमारे ख़ानदान में भी हम जब मिलते थे तो सबको पता था, ज़ाहिर सी बात है कि इनके फ़ादर जो है इस पोस्ट पे हैं और ये है वो है। तो अम्मी ने ख़ुद ही ने घर में बैठ बैठ के जो है ना हमारे लिए कपड़े सीती थी और हमें अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनाया, अच्छी से अच्छी चीज़ें खिलाना, अच्छे से अच्छे मेहमान हमारे घर में बहुत इंतहा की हद तक आते थे। यहाँ तक कि मुझे एक दिन भी ऐसा याद नहीं है कि हमारे घर पे कोई गेस्ट ना हो, हमारे घर पे कोई ना कोई रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। चाहे वो मेरे दादा का ज़माना हो या मेरे अब्बू का, हमारे घर में माशाल्लाह से चहल पहल हमेशा रही है और अम्मी ने हमेशा सबकी बहुत इज़्ज़त की है। और बहुत सी चीज़ें हमारे घर में रोज़ाना एक होता है ना कि दावत और लंगर चल रहा है, इस तरह हमारे घर में मैंने माहौल देखा है। तो ये सब कुछ कैसे पॉसिबल हुआ? ये सब कुछ हुआ मेरी माँ की वजह से कि मेरी माँ ने कभी जो है ना अपने शौहर की इज़्ज़त नहीं गिराई, कभी ये रोना नहीं रोया कि मेरे शौहर के ऊपर इतना कर्ज़ है, मेरा शौहर इतना कमाता है। मैं मेरे मुझे ये भी बात याद है कि क्योंकि अम्मी बहुत अच्छी टेलर थी, अम्मी अम्मी की सिलाई इतनी माइंड ब्लोइंग है कि बस अम्मी से कपड़े लोग सिलवाने के लिए ना मर जाएं, ऐसे थे। लेकिन अम्मी किसी और के कपड़े नहीं सीती थी, अपने बच्चों की ज़रूर सीती थी। अपने हमारे हमें हमेशा अम्मी ने अपने हाथ का ही सी के पहनाया है। लेकिन जो है ना होता है ना कि नहीं यहाँ पर इतने पैसे बच जाएंगे तो मैं ये ये बचा लूँ वो बचा लूँ, फिर भी ख़ानदान में जब बैठती थी ना तो कभी अम्मी ने रोना नहीं रोया, जबकि अम्मी कोई हल्के फुल्के ख़ानदान से नहीं आई थी, अम्मी भी जागीरदार की बेटी थी। और जिस तरह अम्मी ने जो ऐश अपनी ज़िंदगी में देखे, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी के जो वालिद हैं उनका नाम आज भी पूरे हैदराबाद में सब जानते हैं। तो उसके बावजूद अम्मी ने जितना अपनी ज़ात को मारा, जितना अपनी चीज़ों को, अपनी ख्वाहिशात को ख़त्म किया, वो सिर्फ़ इस वजह से कि मेरे शौहर के ऊपर कोई उंगली ना उठाए। तो ये होती है एक औरत और इसे कहते हैं सच्ची वफ़ादार बीवी। और मैं तो ये कहूँगी कि आपका शौहर अगर आपके लिए सब्ज़ी, रोटी, दाल, चावल भी घर पे लेकर आ रहा है ना तो इसका भी एहसान माने आप। ये मत रोना रोएं कि मुझे मेरा शौहर टाइम नहीं दे रहा मुझे। आप ये सोचें उसको दस झमेले होते हैं घर के बाहर, कितनी चीज़ें, कितने काम, कितनी फसाद होते हैं। आप घर से बाहर निकल के तो देखें, हम घर के अंदर चार दीवारी में रहते हैं तो हमें दस चीज़ें सुनने को मिलती हैं। उसके बाद एक बाहर निकल के अगर सोचें तो वो कितनी चीज़ों को फेस करता होगा। तो ये चीज़ें सोचा करें। अपने शौहर की हर जगह बेइज्जती करवाना, इंसल्ट करना उसको हर जगह, ये मुझे जो है ना, मैं कल तक जो है साथ दे रही थी और मैं अभी भी साथ हूँ, ठीक है। आप लोग समझ गए होंगे कोई भी बच्चा नहीं है, लेकिन ये बातें कहना कि इतने का कर्ज़ है या ये है, देखिए अगर मैं कमा रही हूँ ना, तो अगर मैं, हमारे जितने भी यूट्यूबर्स कलीग्स हैं, अगर आप सबकी लाइफ देखें तो जितने भी यूट्यूबर्स वुमेंस हैं सबकी लाइफ चेंज हुई है। लेकिन मैंने अभी तक किसी के मुँह से ये नहीं सुना कि मैं अपने शौहर को इतने पैसे दे रही हूँ, मैं इतना कमाती हूँ यूट्यूब से और मेरी सारी पैसे जो है ये ले लेते हैं, या फिर मैं, मेरी वजह से ये घर बन पाया या मेरी वजह से ये गाड़ी आ पाई है, कुछ भी मैंने नहीं देखा। वो क्यों? क्योंकि उनको अपनी ज़िंदगी साथ गुजारनी है, उनको अपने मियाँ बीवी का रिश्ता साथ रखना है और उनको आगे ज़िंदगी में एक दूसरे को इज्जत दे के चलना है। ये होता है रीज़न कि आपकी ज़िंदगी में क्यों इतने उतार चढ़ाव आ रहे हैं, आपका शौहर आपसे क्यों नाराज़ हो रहा है। तो आप अपने ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान दें कि आपकी भी तो गलती हो सकती है। अब ये देखो, छोटी सी चीज़ है, एक छालियाँ दस रुपये की हो गई। मुझे इतना कोई गुस्सा आ रहा था इस टाइम पे कि यार ये छालियाँ मैं पाँच रुपए की जब हुई थी ना तब भी मुझे गुस्सा आ रहा था, और आज तो दस रुपए की हो गई, तो इंतहा हो गई है यार महंगाई की। अब इस महंगाई में अगर आपका शौहर आपसे कोई पर्सनल दिल की बात कह दे कि यार तुम्हारे पैसे आ रहे हैं तो मेरा कर्जा वर्जा है वो उतार देना, तो ये दुनिया के सामने बताने की थोड़ी होती है। तो मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगी। और अपने शौहरों की इज़्ज़त करना सीखें। अगर आप अपने शौहर की इज़्ज़त करेंगी तभी आपकी माशरे में इज़्ज़त बन पाएगी, वरना बिल्कुल भी नहीं। और हमें दीन और islam भी ये सिखाता है। और सबसे ज़्यादा जो Shetan kab Khush hota hai ना, वो मियाँ बीवी को लड़वा के खुश होता है, तो वो शैतान को खुश होने का मौका मत दें, मियाँ बीवी प्यार मोहब्बत से रहें। उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए allah हाफिज़।